अल्हम्दुलिल्लाह दोस्तों, हमारी गंदम की जर्मिनेशन भी शुरू हो चुकी है। ये हम लोगों ने बाईस नवंबर को काश्त की थी यहाँ पर और उनतीस नवंबर को जो है यहाँ पर कुछ कुछ पौधे नज़र आना शुरू हो गए थे। लेकिन अभी जो है माशाल्लाह काफ़ी हद तक पौधे निकल चुके हैं और अभी भी इंशाल्लाह मज़ीद पौधे निकलेंगे और हमारा जो पूरा खेत है वो हरा भरा हो जाएगा गंदम की वजह से। तो अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी हद तक जो है जर्मिनेशन शुरू हो चुकी है और अभी जो रह जाएगी वो इंशाल्लाह कुछ अभी निकल आएगी और कुछ जब पानी लग जाएगा उसके बाद जो थोड़े बहुत रह जाएंगे तो वो निकल आएंगे। तो इंशाल्लाह जल्दी ही जो है पूरा खेत जो है बिल्कुल सरसब्ज़ हो जाएगा और और हमारी गंदम के पौधे मज़ीद बड़े हो जाएंगे। तो यार इंतज़ार करते हैं कब तक जो है हमारे गंदम के पौधे मज़ीद बड़े होते हैं और बाकी अपनी जर्मिनेशन शुरू करते हैं। और दोस्तों आप लोगों के साथ बांस और केले की अपडेट भी शेयर कर देता हूँ। बांस की कुछ ये सूरत हाल है, जो हमारी शूट है ना बांस की, यानी जिससे हमारा बांस बनेगा, उसके ऊपर वाला एरिया थोड़ा सा ब्राउन हो गया है, बाकी इधर से ग्रीन है लेकिन ऊपर से जो है ना ब्राउन हो गया है। तो यार देखते हैं कि ये ग्रोथ करेगा या फिर यहीं पर स्टॉप कर जाएगा। तो देखते हैं, अच्छी की उम्मीद रखनी चाहिए वैसे, इंशाल्लाह ग्रोथ कर जाएगा। और जो हमारा केले का पौधा है ये तकरीबन नीचे से खुश्क हो गया ऐसे, लेकिन ऊपर से जो है थोड़ा सा सब्ज़ खड़ा हुआ है। तो इसका भी देखते हैं कि ये ग्रोथ करता है या फिर यहीं पर रुक जाएगा। लेकिन जो इधर हम लोगों ने केले के पौधे को लगाया था उसकी मुझे लगता है कि ग्रोथ स्टार्ट हो गई है, क्योंकि इस, क्योंकि इसका जो ये वाला एरिया है बिल्कुल सब्ज़ है और अभी फ्रेश निकला हुआ है। तो मुझे उम्मीद है कि ये वाला जो हमारा केले का पौधा है अपनी ग्रोथ पकड़ लेगा और इंशाल्लाह जल्द ही जो है अपने नए नए पत्ते निकालना शुरू कर देगा। तो यार देखते हैं कि इसका क्या रिज़ल्ट निकलता है। और दोस्तों जो हमारे अनार का पौधा है ना, उसके ऊपर जो अनार लगा हुआ है वो बिल्कुल रेड हो चुका है, जबकि जो उस गर्मियों में अनार लगा था ना वो इतना रेड नहीं था, लेकिन जो अब लगा है ना सर्दियों में वो बिल्कुल रेड हो चुका है। तो देख तो यार देखते हैं कि इसके अंदर वाले दाने कैसे होंगे, रेड होंगे या फिर वाइट होंगे। जो गर्मियों में लगा था उसके अंदर मिक्स दाने थे, पता नहीं वो मैंने कच्चा तोड़ दिया था इस वजह से मिक्स थे, क्योंकि कुछ जो दाने थे वो रेड थे और कुछ जो थे वाइट थे। तो इसको देखते हैं कि क्या रिज़ल्ट देता है ये। Assalam-o-Alaikum दोस्तों, कैसे हैं आप सब? ठीक है, उम्मीद करता हूँ कि सब लोग खैर खैरियत से होंगे। तो दोस्तों ये जो हमारे यहाँ पर बकैन वगैरह का पौधा लगा हुआ है ना, और ऐसा लग रहा है जैसे यहाँ पर बिल्कुल जंगल बना हुआ है। तो इंशाल्लाह अभी जो है इसको जल्दी ही यहाँ से रिमूव करना है, क्योंकि अभी दिसंबर आ चुका है और अभी जो है इनके पत्ते वगैरह झड़ जाएंगे। तो इसी चीज़ का मैंने फ़ायदा उठाना है कि जैसे इसके पत्ते वगैरह झड़ जाएंगे तो मुझे पता चल जाएगा कि कौन से पौधे जो है मैंने यहाँ पर रखने हैं और कौन से पौधे जो यहाँ से रिमूव करने हैं, क्योंकि अभी जो है बिल्कुल ऐसे एक दूसरे के अंदर घुसे हुए हैं ये। तो अगर अभी मैंने यहाँ से इनको रिमूव करने की कोशिश की तो हो सकता है कि जो मैंने पौधे यहाँ पर रखने हैं वो भी ख़राब हो जाएँ। तो इसी वजह से जो मैं इनका इंतज़ार करूँगा कि कब तक जो इनके पत्ते झड़ते हैं, क्योंकि क्योंकि अगर मैंने जल्दबाजी की तो हो सकता है कि जो हम लोगों ने पौधे रखने हैं वो ख़राब हो जाएँ। और वैसे भी अभी जो है ना इसके पत्ते ऊपर से खुश्क होना शुरू हो गए, यानी कि पीले होना शुरू हो गए हैं। तो इंशाल्लाह आहिस्ता आहिस्ता जैसे ही इसके पत्ते बिल्कुल पीले हो जाएंगे तो वो झड़ जाएंगे। उसके बाद जो यहाँ पर साफ साफ नज़र आ जाएगा कि हमें कौन से पौधे रखने हैं और कौन से पौधे जो यहाँ से रिमूव करने हैं। तो वेट करते हैं कब तक इनके पत्ते खुश्क होकर गिरते हैं।
और दोस्तों हमने जो अपनी क्यारी में धनिया लगाया था ना, उसकी भी जर्मिनेशन शुरू होने लग गई है माशाल्लाह। इंशाल्लाह जल्दी ही जो है इसके भी मज़ीद पत्ते निकलना शुरू हो जाएंगे और हमारा धनिया जो है यहाँ तक भर जाएगा और बिल्कुल सरसब्ज़ हो जाएगी ये क्यारी। और दोस्तों माशाल्लाह से पालक के अपडेट देख लें, पालक के भी माशाल्लाह काफ़ी सारे पौधे निकल चुके हैं और ये पूरी क्यारी जो है ना इसी तरह पालक से भर चुकी है। अभी जैसे इसके बड़े वाले पत्ते निकलेंगे ना, फिर हमारी क्यारी जो और भी ज़्यादा सरसब्ज़ हो जाएगी, क्योंकि अभी जो है थोड़ी छोटी है पालक, लेकिन जैसे ही बड़े पत्ते निकलेंगे तो ये क्यारी भी बिल्कुल सरसब्ज़ हो जाएगी। और दोस्तों कल जो हम लोगों ने अपने बैंगन की सैपलिंग लगाई थी ना, उसकी माशाल्लाह अपडेट देख लें। ये भी इंशाल्लाह जल्दी ही जो है अपनी ग्रोथ को पकड़ लेगी और अपने नए नए पत्ते निकलना शुरू कर देगी। और दोस्तों ये देखिए माशाल्लाह हमारे बैंगन के पौधे के ऊपर भी काफ़ी सारे बैंगन लग चुके हैं दोबारा से। इनको इंशाल्लाह जल्दी ही हार्वेस्ट करूँगा। और ये देखिए माशाल्लाह इनका साइज़ चेक करें तो काफ़ी ज़्यादा बैंगन लगे हुए हैं और माशाल्लाह काफ़ी ज़्यादा बड़े भी हो चुके हैं, तो इनको भी इंशाल्लाह जल्दी ही हार्वेस्ट करूँगा। और दोस्तों हमारे अमरूद के पौधे के ऊपर भी जो है अभी अमरूद लगना बंद हो गए हैं, बस वही लगे थे जो पहले लगे हुए हैं और ये दो अभी छोटे हैं तो ये भी इंशाल्लाह जल्दी पक जाएंगे। तो अभी देखते हैं दोबारा कब इसके ऊपर फ्रूटिंग स्टार्ट होती है, तो तब तक के लिए इंतज़ार करते हैं। वैसे अल्हम्दुलिल्लाह इसके फ्रूट जो हैं बहुत मीठे होते हैं। और हमारे भिंडियों के बीज भी पक चुके हैं, तो इनको भी इंशाल्लाह जल्दी यहाँ से ख़त्म करने लगा हूँ मैं। बीज हार्वेस्ट करने के बाद इनके पौधों को यहाँ से रिमूव कर दूँगा। तो दोस्तों बस यही थी छोटी सी अपडेट अपने garden की। तो मिलेंगे इंशाल्लाह कल एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। अभी के लिए इजाज़त दे दीजिए, अल्लाह हाफिज़।